Hello friends, this is Himanshu from Dev Advisory और आज हम यहाँ पर nifty और banknifty का टेक्निकल स्ट्रक्चर जो है वो ब्रीफ में डिस्कस करेंगे और फिर कुछ स्क्वीज़ के सेटअप है वो मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूँगा। तो पहले हम nifty का जो स्ट्रक्चर है उसको ट्रेडिशनल टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से समझते हैं। तो यहाँ पर पहले हम देखें तो प्राइस जो है कॉन्स्टेंटली 20 EMA के आसपास जो है रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और यहाँ पर RSI की वैल्यू हम देखें तो 40 एंड 60 के बीच में है और ADX की वैल्यू जो है it is around 17। So trend जो है यहाँ पर स्लाइटली नेगेटिव टू साइडवेज है, ऐसा हम कह सकते हैं। और टू बी प्रिसाइसली हम कहें यहाँ पर तो आप देखिए कि ये जो बजट डे का जो हाई और लो है उसी की रेंज में हम ट्रेड कर रहे हैं। जो 1 फरवरी के दिन जो हाई और लो बनाया था उसने अभी भी वो हाई या लो को ब्रेक नहीं किया है। तो ये एक इम्पोर्टेंट पिवोट लेवल है हमारे पास। जो हाई है बजट डे का 1 फरवरी का that is 18,064 और उस दिन का जो लो था that was around 17,472। तो अगर जिस दिशा में ब्रेकआउट आया तो उस दिशा में क्या है कि एक अच्छा ट्रेंडी मूव बन सकता है, ऐसा यहाँ पर लग रहा है। यहाँ पर एक ट्रेंड बनने की कोशिश की थी, यहाँ पर ट्रेंड बनाने की जो बेयर्स है उन्होंने, यहाँ पर आप देखोगे ADX was rising and RSI जो है 40 के नीचे आ गया था, बट यहाँ पर कोई फॉलोअप देखने को नहीं मिला और मार्केट जो है अभी साइडवेज हो गया है। तो अभी कोई ट्रेंड नहीं है। हमें मतलब एक प्रॉपर इसको कहना हो तो sideways to slightly negative market है, ऐसा हम कह सकते हैं। banknifty का भी हम स्ट्रक्चर देखें यहाँ पर तो banknifty भी देखिए मोर और लेस सेम ही स्ट्रक्चर है। बजट डे का जो हाई और लो था उसी की रेंज में ट्रेड कर रहे हैं। RSI की वैल्यू हम देखें 40 और 60 के बीच में है और ADX की वैल्यू भी आप देखोगे it is below 20। तो यहाँ पर भी जो मार्केट का स्ट्रक्चर है it is slightly negative to sideways because 20 EMA के नीचे है। और आप देखोगे यहाँ पर banknifty जो है कॉन्स्टेंटली यहाँ पर 20 EMA के आसपास रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो इसमें भी आप देखोगे ये जो बजट डे का 1 फरवरी का जो हाई और लो जो है उसको आप मार्क कर सकते हो और जिस दिशा में अगर मूव हुआ आया तो हो सकता है कि एक अच्छा ट्रेंडिंग मूव मार्केट के अंदर हमें देखने को मिल सकता है। अभी के लिए स्लाइटली नेगेटिव टू साइडवेज है, ऐसा हम कह सकते हैं बोथ the indices. अब जो स्क्वीज के स्ट्रक्चर है वो डिस्कस करते हैं। तो पहला जो स्टॉक है that is Sundaram fastener. यहाँ पर स्टॉक जो है मेरे ख्याल से 52 वीक हाई की रेंज में ही, इनफैक्ट आज ही 52 वीक हाई बनाया हुआ ऐसा लग रहा है। और यहाँ पर येलो डॉट्स है, that means high compression squeeze है। EMA का स्ट्रक्चर देखिए, all the EMAs are positively align because जो बैकग्राउंड है it is green और मोमेंटम जो है यहाँ पर जीरो के ऊपर है।
तो यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट लेवल है, अगर आज का हाई को क्रॉस किया या तो फिर क्या है कि उसको आप ब्रेकआउट में इस तरह से प्लान कर सकते हो, आज के हाई के ऊपर बाय कर सकते हो, या तो फिर 8 EMA या 20 EMA के आसपास आता है, वहाँ पर रिट्रेसमेंट आपको देखने को मिलता है तो वहाँ पर ऐड कर सकते हो। Because ये जो स्ट्रक्चर है मुझे बुलिश लग रहा है। यहाँ पर 950 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, तो यहाँ पर जैसे मैंने बताया 8 या 20 EMA के आसपास बाय कर सकते हो विद स्टॉप लॉस ऑफ 950, या तो ब्रेकआउट में प्लान करना हो तो आज का हाई है उसको क्रॉस होने दो, या तो यहाँ पर इसके ऊपर 1030 का एक इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर उसके ऊपर क्लोज आता है तो फिर क्या है कि मोमेंटम जो है अपसाइड का एक्सेलरेट हो सकता है। तो ये एक स्टॉक मुझे बुलिश लग रहा है यहाँ पर, तो इसको आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो। फिर जो नेक्स्ट स्टॉक है स्क्वीज के हिसाब से, that is Bharat Forge. Bharat Forge I think कल जो है उसके नंबर्स आने वाले हैं तो थोड़ा रिस्की हो सकता है, बट स्ट्रक्चर की हम बात करें तो आप देखिए कि यहाँ पर बैकग्राउंड जो है वो ग्रीन हो गया, that means all the EMAs are positively align. यहाँ पर काफ़ी वॉल्यूम से मतलब वॉल्यूम का हमें एक्सपांशन देखने को मिल रहा है, बट जो कैंडल it is pin bar, तो ये जो हाई है अराउंड 920 के आसपास, यहाँ पर भी आप देखोगे एक स्क्वीज का स्ट्रक्चर था, ये ट्रायंगल का जो स्ट्रक्चर था रेड डॉट है, that means mid compression squeeze थी, all the EMAs are positively align here. और ये स्ट्रक्चर I think मैंने Telegram पर शेयर किया था, मुझे प्रिसाइसली याद नहीं, बट आप देखिए कि एक 850 के आसपास का एक इंपॉर्टेंट लेवल था और फिर यहाँ पर 920 का जो हाई था उसको बनाया था। और आज का भी हाई हम देखें यहाँ पर तो आप देखिए 910 का है। सो 910 920 ये जो है एक रेजिस्टेंस जोन हो सकता है। अगर इसके ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर क्या है कि हो सकता है 1000 प्लस के लेवल भी हमें देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर देखिए कि बहुत सारे येलो डॉट्स हैं, that means ये जो है स्टॉक बहुत ही लंबे टाइम से एक रेंज में स्टक हो गया है, तो जो भी मूव आएगा वो क्या है कि एक्सप्लोजिव हो सकता है। स्ट्रक्चर वाइज ये थोड़ा पॉजिटिव लग रहा है, तो इसको आप अपनी वॉच लिस्ट में लगाकर रख सकते हो। फिर जो नेक्स्ट स्टॉक है that is Finolex cables. यहाँ पर हम देखें इसका स्ट्रक्चर भी तो आप देखें कि येलो डॉट्स है, that means high compression squeeze है, all the EMAs are positively align. Momentum आप देखोगे यहाँ पर जो है जीरो के ऊपर आ गया है। यहाँ पर स्टॉक मेरे ख्याल से आप देखोगे 600 के आसपास एक रेजिस्टेंस है, नीचे की साइड में आप देखोगे यहाँ पर 520 के आसपास एक अच्छा सपोर्ट है। तो इसको किस तरह से प्लान कर सकते हैं, सिंपली आप यहाँ पर 8 या 20 EMA के आसपास आता है तो रिट्रेसमेंट में हम बाय कर सकते हैं विद स्टॉप लॉस। अब ये स्विंग लो का हम स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, that is around 490। तो 530 500 की रेंज में हम ऐड करने का ट्राई कर सकते हैं। ब्रेकआउट की साइड में भी हमें ट्रेड प्लान करना हो तो जैसे मैंने बताया यहाँ पर 590 के आसपास हर्डल है, अगर 590 को क्रॉस करता है तो फिर क्या है कि मोमेंटम थोड़ा एक्सेलरेट हो सकता है। तो ये एक जो स्ट्रक्चर है इस स्टॉक का वो पॉजिटिव लग रहा है। रिट्रेसमेंट में भी आप प्लान कर सकते हो, जैसे मैंने बताया ब्रेकआउट ट्रेड प्लान करना हो तो ब्रेकआउट ट्रेड भी आप प्लान कर सकते हो। जो नेक्स्ट स्टॉक है that is Jindal steel and power, यहाँ पर आप देखोगे जिंदाल स्टील एंड पावर में हमने एक ट्रेड लिया था, वो मैं आपके साथ पहले डिस्कस करता हूँ कि यहाँ पर आप देखोगे मोमेंटम जो था ज़ीरो के नीचे था और प्राइस जो है 20 EMA के नीचे सस्टेन हो रही थी। और यहाँ पर आप देखोगे मिड कॉम्प्रेशन स्क्वीज थी, but all the EMAs were positively align. तो ये थोड़ा रिस्की ट्रेड था, हमने शॉर्ट साइड में लिया था, शॉर्ट करना इसको रिस्की था। फिर क्या हुआ कि हमारा जो स्टॉप लॉस था, ये जो स्विंग हाई था 610 के आसपास, उसका हमने स्टॉप लॉस लगाया था और वो स्टॉप लॉस हिट हो गया था। बट ये स्ट्रक्चर अब हम देखें यहाँ पर, तो आप देखें कि जो EMAs है वो क्या है कि पॉजिटिवली अलाइन नहीं है, यहाँ पर वाइट बैकग्राउंड है। तो ये जो स्क्वीज है अभी क्या है कि यहाँ पर नीचे की साइड में येलो बार्स बनना स्टार्ट हो गए, तो जो डाउन साइड का मोमेंटम है वो स्लो डाउन हो गया है। बट ये जो हाई बनाया था उसके बाद क्या है कि एक अच्छा रिट्रेसमेंट देखने को मिला है। तो ये जो हाई है that is very important, that is around 623। तो माइट भी यहाँ पर फिर क्या है 600 के आसपास जाता है, तो हम यहाँ पर कॉल क्रेडिट स्प्रेड कर सकते हैं। 620 का कॉल बेच के आप 640 या 650 जो भी है, मतलब आपके रिस्क रिवॉर्ड में जिस हिसाब से आपको सेट होता है, तो यहाँ पर कॉल क्रेडिट स्प्रेड की स्ट्रेटेजी अच्छी रह सकती है, तो उसको आप यहाँ पर डिप्लॉय कर सकते हो। और जो लास्ट स्टॉक मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ that is नौकरी। यहाँ पर आज ये स्टॉक मेरे ख्याल से नंबर्स पर रिएक्ट किया है और यहाँ पर देखोगे all the EMAs are negatively align because background is red, काफ़ी वॉल्यूम से नीचे आया है। यहाँ पर जो हाई कॉम्प्रेशन स्क्वीज थी वो क्या है कि अब धीरे धीरे फायर होना स्टार्ट हुई। यहाँ पर हाई कॉम्प्रेशन स्क्वीज थी, now it has turn into mid compression, that means कि ये जो स्क्वीज है now gradually it is expanding. तो हो सकता है कि ये स्टॉक में क्या है कि कुछ दिन यहाँ पे कंसोलिडेट कर सकता है। ये जो बहुत बड़ी कैंडल है तो यहाँ पर कुछ पैटर्न आपको आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी, इनसाइड बाहर बनता है या तो रेजिस्टेंस है। यहाँ पर आप देखोगे 3600 3700 के आसपास रेजिस्टेंस है, तो वहाँ जाता है तो कॉल क्रेडिट पे ट्राई कर सकते हो, पुट बाय कर सकते हो नीचे की साइड में। और यहाँ पर उसका थोड़ा हाई टाइम फ्रेम का चार्ट करके हम देखें तो आप देखें कि 3300 के आसपास एक अच्छा सपोर्ट है, तो यहाँ पर 3300 को उसने ब्रेक कर दिया नीचे की साइड में, तो फिर क्या है कि वीकली, यहाँ पर वीकली में भी स्क्वीज है। वीकली में आप देखोगे यहाँ पर मिड कॉम्प्रेशन स्क्वीज है और मोमेंटम जो है ज़ीरो के नीचे है और all the EMAs are negatively align. तो इसका जो हाई टाइम फ्रेम का स्ट्रक्चर है वो भी काफ़ी बेरिश लग रहा है, बट यहाँ पर 3300 के आसपास एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, तो सॉरी सपोर्ट है, तो जब तक यहाँ पर 3300 को प्रोटेक्ट करके रखता है तो फिर क्या है कि हो सकता है थोड़ा साइडवेज हो जाए। बट जैसे मैंने बताया कि ऊपर की साइड में जाता है तो आप कोई रेजिस्टेंस आइडेंटिफाई कर सकते हो, जैसे 3700 के आसपास एक अच्छा रेजिस्टेंस है। यहाँ पर आप वीकली चार्ट देखोगे 3700 के आसपास, तो वहाँ पर फिर क्या है कि कॉल क्रेडिट स्प्रेड कर सकते हो या तो नीचे की साइड के कुछ पुट भी बाय कर सकते हो, प्रोवाइडेड यहाँ पर लिक्विडिटी है तो ही।
तो ये कुछ स्क्वीज़ के स्ट्रक्चर थे और जो Nifty और banknifty का जो मैंने आपके साथ स्ट्रक्चर डिस्कस किया, I hope it will definitely guide you in your trading. Thank you.